नमस्कार दोस्तों, मैं अजित आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि aps university rewa के स्टूडेंट अपना admit card online कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, उसका क्या तरीका है। तो आज की इस वीडियो में हम उसे जानकारी देने वाले हैं। तो उसके लिए आप इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि हमारे चैनल पर आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय रीवा के स्टूडेंट अपना admit card downlod करने के लिए सबसे पहले ऑफिशियल जो पोर्टल है A P S U dot M P online dot G O V dot in के ऑफिशियल पोर्टल पर विजिट करना होगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वहाँ पे लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे जाके आप ओपन कर सकते हैं। अब दोस्तों, यहाँ पे आपके सामने बहुत सारे अबाउट यूनिवर्सिटी के बारे में इंस्ट्रक्शन मिलेगा। एक ऑप्शन मिलेगा सर्विसेज का। सर्विसेज वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही सर्विसेज वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ना, तो यहाँ पे इस तरीके का एक इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन का एक पॉपअप विंडो मिलेगा। नीचे हमें आएंगे तो नवीनतम सूचनाएं का ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे ये पॉपअप विंडो ऊपर चला जाएगा। नीचे में आएंगे और सर्विसेज में बहुत सारे ऑप्शंस मिलेंगे। तो यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगा E A P S admit card regular private distance course. ये ऑप्शन ऊपर नीचे होता रहता है दोस्तों। अब आपको करना क्या है, download admit card regular private distance as per notification का ऑप्शन मिलेगा। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये एक नया पेज आपके सामने ओपन होगा। तो आप इस पर क्लिक करके थोड़ा वेट कर लें। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरीके से ऑप्शन मिलेगा, download admit card. Download admit card में एग्जाम टाइप नंबर वाला ऑप्शन पूछा जाएगा, तो N E P non N E P का ऑप्शन मिलेगा। तो जो भी आपका क्राइटेरिया होगा उसको सेलेक्ट कर दें। तो नॉन ई पी वाला भी हमको निकालना है। फिर उसके बाद इनरोलमेंट नंबर डालना है, तो यहाँ पे इनरोलमेंट नंबर फिलअप करना है। सेशन में आपको ऑप्शन मिलेगा, जो भी एग्ज़ाम अभी करंट में चल रहा होगा उसका यहाँ पे ऑप्शंस मिलेगा, उसको यहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे सेमेस्टर कोड पूछा जाएगा, ईयरली सेमेस्टर कोड, उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। उसके बाद ब्रांच मोड वाले ऑप्शन पे सेलेक्ट कर लें, regular A T K T E X private distance oblique regular distance oblique E X supplementary का ऑप्शन मिलेगा। जो भी क्राइटेरिया हो, जिस भी तरीके का आपको admit card निकालना होगा उसको आप यहाँ से सेलेक्ट कर लें। तो जो भी आपका ऑप्शन है वो इसके हिसाब से सेलेक्ट करें। उसके बाद कैप्चा कोड स्क्रीन पे शो होगा, उसको फिलअप करके सर्च वाला ऑप्शन आपको क्लिक कर देना है। तो दोस्तों, जैसे ही आप सर्च वाला ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो प्राविधिक प्रवेश पत्र नियमित परीक्षार्थी के लिए या जो भी आपका क्राइटेरिया होगा उसके हिसाब से आपका admit card आपके स्क्रीन पे शो हो जाएगा, जिसमें आपका रोल नंबर, नाम, एग्जाम फॉर्म का एप्लीकेशन नंबर, आपकी कैटेगरी और आपका जो भी अपेयरिंग सब्जेक्ट्स है जिसका आपको एग्ज़ाम देना है उसकी डिटेल्स आपको मिल जाएगी। फिर नीचे में सिग्नेचर मिल जाएगा, फिर बेसिक इंस्ट्रक्शन आपको नीचे एग्ज़ाम के लिए मिल जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे डेट मिल जाएगा, कब आपने प्रिंट के लिए प्रोसीड किया है, यहाँ पे प्रिंट का ऑप्शंस मिल जाएगा। तो I hope दोस्तों आप इस तरीके से ऑनलाइन सीख गए होंगे कि अपना admit card किस तरीके से निकालते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।